तो आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने चाहरी हूं और वह भी 100% एकुरेसी और ऑथेंटिस्टरी के साथ साथ बोर्ड के ओफिशन वेबसाइट के थ्रू ही मैं आपके साथ नोटिफिकेशन शेयर करती हूं ताकि किसी किसम की कोई भी कन्फूजन बाकी ना रहे तो आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने चाहरी हूं special exams की date sheet साथी साथ जो confusion थी students की कि क्या उनके result cards पे annual result examination ही लिखा जाएगा या special exams या supplementary exams लिखा जाएगा वो भी confusion आज इस वीडियो में दूर हो जाएगी सो बात करते हैं पहले date sheet के हवाले से एक HSC part 2 examinations की date sheet issue कर दी जा चुकी है उससे पहले वो मैं आपको optional websites पे दिखाने से पहले मैं आपको बता दू कि अगर still किसी student को special exam से regarding कोई भी confusion है तो मेरी कल की latest video को view कर ले क्योंकि जो PBCC की तरब से latest notification issue किया गया उसकी in detail explanation मैंने provide की है जिसके बात हर point इंशालाब को clear हो जाएगा इसके लावा जो last date है for Punjab Boards that is 1st November और extend हो गई थी और मैंने आपको notify भी किया था तो 1st November last date है with single fees for जिन students ने अभी तक admission नहीं बेजा वो जल्दी से admission sent करने सो अब चलते हैं FBIC की official website पर पहले तो date sheet for HSSC second annual examination 2021 अपलोड कर दी जा चुकी है federal board की तरसे जैसे कि आप जानते हैं कि federal board के HSSC के exams जो है वो 10th of November से start हो रही है साथी साथ जो confusion थी students को कि उनके result cards पर क्या चीज़ नोट होगी तो यहाँ पर वो confusion भी दूर हो जाएगी क्योंकि जिस तरहां से date sheet पर लिखाव है second annual examination 2021 इसी तरहां से आपके result cards पर भी ऐसे ही mention हो जाएगा तो इसमें बिल्कुल भी आप परिशानी की कोई बार बाकी नहीं रही 10th of November Wednesday से papers start हो रहे हैं सिर्फ और सिर्फ elective subjects के ही papers हो रहे हैं और यह papers continue रहेंगे आपके 23rd तक यानि 10th November से start होगे 23rd November तक यह papers चलेंगे जिसमें सिर्फ और सिर्फ आपके elective subjects के papers हैं आप अपने subject wise अपनी date sheets को note कर लें मैं link भी description में provide कर देती हूं चाके आप यह date sheet को download कर सकें still अगर किसी भी student को कोई confusion है उसके लिए वो मुझे comment कर सकता है साथ ही साथ अगर हम बात करें पंजाब boards की तो उनके हवाले से already notification issue किया जा चुका है पी extension में जो admission dates है उसमें already extension हो चुकी भी है और जैसे ही admission dates close होंगी obviously within a week उनकी भी date sheet issue कर दी चाहेगी और obviously मैं आपके साथ वो share कर लोगी so stay tuned to my channel thank you for watching Allah Hafiz